सर्दियों में लगातार ख़राब मौसम के चलते और बारिश के होते हम लोग को जो है अर्बन गार्डनिंग में काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, उसका क्या सोल्यूशन है, आज के वीडियो में हम आपके संग शेयर करेंगे। मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. सबसे पहले प्रॉब्लम आ रही है लगातार बारिश होने से, उससे जो है हमारे गमलों की मिट्टी जो है कॉम्पैक्ट हो जा रही है। मिट्टी के अंदर जो जड़ें रहती हैं उनको ठीक से ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है। जब जड़ें जो हैं उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो वो ग्रोथ क्या ठीक से करेंगी, और ग्रोथ नहीं करेंगी तो प्लांट भी जो है धीरे-धीरे ख़राब होने लगेगा। उसमें हम लोग जो भी न्यूट्रिएंट वगैरह डालेंगे वो पूरे प्लांट तक नहीं पहुंच पाएगा। तो पहली समस्या के सोल्यूशन के लिए हम लोग गमले के नीचे जो भी लगी हुई ये ड्रेनेज ट्रेज होती हैं इन सबको तुरंत ही हटा दीजिए। देखिए कुछ ड्रेनेज ट्रेज तो टूटी टाटी सी रहती है, चटकी रहती है, तो उनमें अपने आप ही पानी निकल जाता है, लेकिन जो सही सलामत रहती है उनमें पानी स्टोर होता रहता है, तो उनको तुरंत ही निकाल लीजिए। अगर कोशिश करिए ये पानी बचा करके कहीं रख सकते हैं तो उनको ज़रूर रख लीजिए, क्योंकि ये पानी जो है बहुत अच्छा है, पोषक तत्वों से भरपूर है। हमारे गमले की मिट्टी में से जो भी न्यूट्रिएंट हैं वो बह करके इस पानी में आ गए हैं, तो इसको जो है पानी को बचा करके आप रख लीजिए। और ड्रेनेज जब तक मौसम ख़राब रहता है तब तक कोई भी ड्रेनेज ट्रे जो है इसके नीचे मत लगाइएगा। अगर पॉसिबल हो सके तो प्लांट की जो मिट्टी है उसके चारों तरफ गुड़ाई कर दीजिए, इससे जो है थोड़ा सा हवा लगेगी उस मिट्टी में, पानी का इवोपरेशन भी तेज़ी से होगा। लेकिन ये ध्यान रखिएगा प्लांट अगर फुल्ली ग्रोन है, जैसे हमारे गुलदाउदी के दिख रहे हैं, तो ऐसे में जो है गुड़ाई करना थोड़ा सा ख़तरनाक भी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों इससे प्लांट की जड़ें जो हैं डैमेज हो सकती हैं। एडेनियम वगैरह है जो सकुलेंट्स हैं, बहुत सारे नाजुक होते हैं, वो दोस्तों बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। सर्दियों में अगर उनमें थोड़ा बहुत भी पानी पड़ता है तो तुरंत वो जो है सड़ने लगते हैं, तो आप जो है उनको लुढ़का करके रख सकते हैं। देखिए अगर आपके पास कहीं ऐसी जगह है जहाँ पर शेड है और धूप भी आती रहती है, तब वहाँ पर आप जो है अपने एडीनियम, सकुलेंट्स, कैक्टस वगैरह को रख सकते हैं। लेकिन सबके पास ये सुविधा अवेलेबल नहीं रहती है, तो सिंपल सोल्यूशन मेरा ये है कि गमले को मैं लुढ़का करके रख देते हैं। अगर बड़ी सी प्लास्टिक हो, पॉलीथिन ट्रांसपेरेंट वाली हो तो भी कवर कर सकते हैं, लेकिन ट्रांसपेरेंट वाली से ही करिएगा, क्योंकि अगर सपोज सूरज वगैरह निकलता है तो प्लांट जो है अपना फोटोसिंथेसिस का काम करता रहे। नहीं तो सिंपल सोल्यूशन यही है कि गमले को लुढ़का करके रख दीजिए, पानी जो है इकट्ठा ही नहीं होगा, गमले के ऊपर पड़ेगा और जो थोड़ा बहुत इकट्ठा भी होगा तो वो बह जाएगा। ख़राब मौसम के चलते दूसरी प्रॉब्लम ये आती है कि प्रॉपर ढंग से धूप नहीं निकलती है, सारा दिन कोहरा सा बना रहता है, तो हमारे वातावरण में कई बार humidity ज़्यादा हो जाती है और बारिश भी हो रही है थोड़ी बहुत, तो जो प्लांट की पत्तियां हैं वो अपना एवोपरेशन वाला काम नहीं कर पाती हैं, जिससे पानी उनमें टिका रहता है, फूलों में भी पानी टिका रहता है। तो कई दिन अगर ये काम बना रहा तो फूलों में फंगस आ जाती है, पत्तियों में भी फंगस आ जाती है, पत्तियों में कई बार पाउडरी मिल्ड्यू भी लग जाता है।
तो देखिए इसके दो तीन सोल्यूशन है। सबसे पहले आसान तरीका ये है कि आप उस फूल, उस पत्ती को हटा दीजिए। फूल है तो कोई बात नहीं, लेकिन पत्तियाँ कितनी हटाओगे आप? पत्तियाँ एक दो है तब तो हटा दिया है। अच्छा, इस समय जो है पाउडरी मिल्ड्यू का भी बहुत ज़्यादा अटैक हो जाता है। जब बारिश होती रहती है, पत्तियों की नमी सूख नहीं पाती है, तो वो वाइट वाइट रंग के ऐसे धब्बे से हो जाते हैं पत्तियों में। तो या तो साफ फंजीसाइड अपने पास रखिए, पानी में घोलिए, तुरंत स्प्रे कर दीजिए। अगर वो भी नहीं करना चाहते हैं तो जो है आप थोड़ा सा दूध लीजिए, पानी मिला लीजिए, सिंपल नॉर्मल पानी। और जहाँ पर भी अगर वाइट पैचेस हैं, पाउडरी मिल्ड्यू है, वहाँ पर जो है उसको स्प्रे कर दीजिए। पाउडरी मिल्ड्यू जो है एक दो स्प्रे में ही ख़त्म हो जाती है। इस पर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना रखा है, जिसका कि लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, तो आप डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए देख सकते हो। तीसरी प्रॉब्लम आपको ये आ सकती है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गिर जाता है तो प्लांट, सीजनल प्लांट भी जो है वो अपनी डोरमेंसी में धीरे धीरे जाने लग जाते हैं। डोरमेंसी में जाने का साइन ये रहता है कि जैसे आपने फ्लावरिंग प्लांट्स लगाए हैं, उनमें कलियां बन रही हैं और कलियां खिलने वाली हैं, तो जब तक तो मौसम ठीक रहा कलियां प्रॉपर ढंग से खिलती रहती हैं, उसके बाद उनकी ग्रोथ स्लो हो जाती है। कई बार कलियां जो है आधी खिली रहती हैं और आधी बंद रहती हैं, तो प्रॉपर जो है फूलों का साइज़ नहीं आता है। दूसरी बात यह है कि अगर आपने फ्रूटिंग प्लांट या सब्जियों वाले प्लांट्स लगा रखे हैं तो उनका भी जो कलर है या उनका जो शेप है वो बिगड़ने लग जाता है और जो है साथ में उनके जो स्वाद होता है उसमें भी फ़र्क आ जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसमें आप ज़्यादा कुछ भी नहीं कर सकते हो। ख़राब मौसम के चलते दोस्तों पशु पक्षियों चिड़ियाओं को दाना भी नहीं मिलता है, उनको भी अपना भोजन तलाशने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो वो जहाँ पर भी आपके प्लांट हैं, मिट्टियाँ हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान करती हैं, खोदती रहती हैं वो कीड़े मकोड़े ये सब पाने के लिए। तो इसके लिए भी ये है कि अगर आपने कहीं बीज वीज डाला है तो थोड़ा सा उसको जो है किसी भी नेट वगैरह से थोड़ा सा कवर कर दीजिएगा ताकि आपका ज़्यादा नुकसान ना हो। और कोशिश करिएगा पशु पक्षियों के लिए कुछ खाने पीने को रख दीजिएगा। इस समय दोस्तों सर्दियों में बहुत लोग आग बहुत तापते हैं या नहीं भी तापते हैं तो आपके घर के अगल बगल कोई भी हलवाई है या चूल्हा जलाता है, उसमें से जो राख निकलती है आप जो है थोड़े बहुत अपने गमले की मिट्टी में मिला सकते हैं, तो जिससे कि ओवर वाटरिंग की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो सकती है। लेकिन थोड़ी मात्रा में ही मिलाइएगा। थोड़ी मात्रा का यहाँ मतलब है कि आपका सात आठ इंच का गमला है तो उसमें जो है आप हाफ टी स्पून से लेकर के वन टी स्पून तक मिला सकते हैं। ज़्यादा मत मिलाइएगा क्योंकि जो है राख जो है मिट्टी के बेसिक नेचर को चेंज कर देती है। थोड़ी बहुत मात्रा मिलाने में इतना कोई भी नुकसान नहीं है, फ्री का ही पोटाश जो है हमारी मिट्टी को मिल जाएगा।
लगातार ख़राब मौसम के चलते, यानी कि धूप ना निकल रही हो और बारिश भी हो रही हो, इनमें से कोई भी एक चीज़ हो रही हो तो आप जो है अपने प्लांट्स में बहुत ज़्यादा खाद या फिर कोई भी फर्टिलाइज़र मत डालिए, क्योंकि प्लांट दोस्तों इस समय ग्रोथ प्रॉपर ढंग से कर नहीं रहे हैं। आप ज़बरदस्ती खाद वगैरह डाल दोगे तो उनकी जो जड़ें हैं वो खींचेंगी नहीं, तो जो है पानी वगैरह बरस गया तो जो खाद के पोषक तत्व हैं वो पानी के रास्ते निकल करके बह जाएंगे। तो दोस्तों इन सब तरीके से मैं जो हूँ खुद अपनी गार्डनिंग की जो प्रॉब्लम्स हैं उसका सामना कर रही हूँ। ये मेरे, ये मेरा तरीका था। आप किस तरीके से अपनी समस्याओं का सामना कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिख करके हमारे संग शेयर कर सकते हो, ताकि और सारे व्यूअर फ्रेंड्स जो हैं उसका अधिक से अधिक फ़ायदा ले सकें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।